गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं बीके शुक्ला आज ERAWORLD परिवार से आपके लिए communication csat में, जो UPPCS में csat में communication, जो कि बहुत से लोगों को बहुत घबरा घबराहट पैदा कर देती है, उनके अंदर बहुत घबराहट आ जाता है कि मैथ तो पढ़ लिया, csat भी जान लिया, हिंदी भी जान लिया, communication जो अपने आप में 40 क्वेश्चन और 50 क्वेश्चन, कभी-कभी 55 क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये एक बड़ा विस्तार लिए होता है और लोग सोचते हैं कम से कम इसमें हमारे 10 से 12 क्वेश्चन भी यदि सही हो जाएं, 10 से 12 क्वेश्चन भी सही हो जाएं तो प्रॉब्लम नहीं होगी हमारे लिए। तो हमारे ERAWORLD परिवार ने आपके लिए communication csat का एक नोट्स प्रोवाइड कराया है, आपको ये नोट्स भी मिल जाएगा आप चाहेंगे तो। और आपको अगर नोट्स की कीमत बहुत मेहनत से दोस्तों बनाया गया है, जिस हिसाब से उस हिसाब से कुछ नहीं है, 50 रुपीज़ का नोट्स है जो आपको टेस्ट देने, आप संडे को आएंगे टेस्ट देने तो आपको मिल जाएगा, संडे टेस्ट में आपको मिल सकता है दोस्तों। साथ ही दोस्तों आप देखेंगे तो आज से मैं आपको जो है communication की क्लास प्रोवाइड कराऊंगा दोस्तों। आपको ऑनलाइन communication की एक एक टॉपिक पे आपको क्लास मिलेगा दोस्तों। तो जो हमारा communication में दोस्तों जो पहला चैप्टर है अंत अंतर्वैयक्तिक क्षमता है, अंतर्वैयक्तिक क्षमता है जो पहला चैप्टर है दोस्तों। तो आज हम जो है अंतर्वैयक्तिक क्षमता पे बात करेंगे मित्रों, आज हम अंतर्वैयक्तिक क्षमता पे बात करेंगे दोस्तों। तो हमारा पहला टॉपिक है अंतर्वैयक्तिक क्षमता है दोस्तों। तो आज मित्रों हम बात करेंगे अंतर्वैयक्तिक क्षमता पे, अंतर्वैयक्तिक क्षमता पे हम आज बात करेंगे दोस्तों। ये है देखिए अंतर्वैयक्तिक क्षमता दोस्तों, इसके बारे में हम आपसे आज बात करेंगे मित्रों, अंतर्वैयक्तिक क्षमता पे। दोस्तों अंतर्वैयक्तिक क्षमता क्या है, अंतर्वैयक्तिक क्षमता क्या है दोस्तों, आज हम उसकी बात करेंगे आपसे मित्रों कि क्या है अंतर्वैयक्तिक क्षमता, अंतर्वैयक्तिक क्षमता क्या है मित्रों। तो अंतर्वैयक्तिक संबंध दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच की ऐसा साहचर्य होता है जो क्षणिक या अस्थायी हो सकता है। अब आप समझिए ये शब्द क्या कह रहा है कि अंतर्वैयक्तिक संबंध दो या दो से अधिक व्यक्ति की बात कर रहा है मित्रों। तो ये बात कर रहा है आपसे दो या दो से अधिक व्यक्तियों की बात कर रहा है मित्रों। तो दो या दो से अधिक व्यक्ति की यहाँ बात कर रहा है मित्रों।
कि दो या दो से अधिक <clears throat> व्यक्ति एक साहचर्य साहचर्य मतलब होता है बात करने का तरीका या आदान प्रदान, आप मैथ पढ़ोगे, आदान या प्रदान। अंतर्व्यक्तिक मतलब कि हम अपने विचारधाराओं का, अपने विचारधाराओं का आदान प्रदान, दो या दो से अधिक व्यक्ति अपनी विचारधाराओं का आदान प्रदान कैसे करते हैं। किसी को यदि अपना विचार किसी के सामने देना है, किसी को ट्रांसफ़र करना है या किसी से लेना है तो कैसे लेंगे, जो क्षणिक या अस्थायी हो सकता है। कभी-कभी कुछ लोगों का जो विचार है, कुछ भावनाएँ हैं, जो लोग कह गए हैं उनको हम आज तक याद रखते हैं। कुछ होता है कि उन्होंने कहा, हमने सुना और निकाल दिया। तो इसके देखिए अंतर्व्यक्तिक संबंध, तो सबसे बड़ी चीज़ इसमें दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच साहचर्य होता है मित्रों, ये ध्यान रखना है आपको। इसके बाद आपको जो पॉइंट याद रखना है वो आपको कि यह क्षणिक या अस्थायी दोनों हो सकता है, ये बात आपको ध्यान रखना है कि क्षणिक भी हो सकता है और अस्थायी भी हो सकता है मित्रों। इसके साथ <clears throat> ये कह रहे हैं कि निष्कर्ष संबंध, देखिए निकट, जो निकट का संबंध इसका होता है वो ज़्यादातर आप देखेंगे परिवार में, दोस्तों या छोटे समूह में उपस्थित होता है। मतलब अंतर्व्यक्तिक संबंध जो होता है या तो वो आपके परिवार में होगा या एक दोस्तों का या छोटा समूह उपस्थित होगा, उसमें ही ये होता है। तो अंतर्व्यक्तिक संबंध सामाजिक संस्कृति और अन्य प्रभावों के संदर्भ में निर्मित होता है। तो अंतर्व्यक्तिक संबंध मतलब दोस्तों संबंध कैसा होता है, सामाजिक हो सकता है। समाज में अगर एक तरह के लोग समाज में हैं तो वो जो अपने अंतर्व्यक्तिक कौशल को दर्शाते हैं, बात करते हैं, तो उनके अंतर्व्यक्तिक कौशल उस समाज के लोग बखूबी समझ जाते हैं, उनको बखूबी समझ में आ जाता है। उस समाज के जो रहने वाले हैं वो समझ जाते हैं कि क्या हो सकता है। मतलब उस समाज के लोग उनके बातों से, भावनाओं से, इशारों से समझ सकते हैं कि क्या ये कहना चाहता है या हम क्या समझें। तो ऐसी भाषा लोकल शब्दों में लोग समझा जान समझ सकते हैं। संस्कृति को भी प्रभावित करती है अंतर्वैयक्तिक संबंध, एक संस्कृति को भी इनके प्रभावित करती है दोस्तों, और साथ ही अन्य प्रभावों के संदर्भ में भी निर्मित किया जाता है। तो नीचे देखिए अंतर्वैयक्तिक संबंध के प्रमुख लक्षण क्या-क्या हैं मित्रों, हम ये देख लेते हैं कि अंतर्वैयक्तिक संबंध के प्रमुख लक्षण कौन से हैं। तो सबसे पहला देखिए इसे विशिष्टता, ऑप्शन में रहेगा आपसे सबसे कि कौन सा लक्षण अंतर्वैयक्तिक संबंध का है। तो पहला है विशिष्टता, दूसरा है अस्थानीय, ये क्या है, अस्थानीय भी हो सकता है। और पारस्परिक निर्भरता, निर्भरता जरूरी है। अंतर्व्यक्ति संबंध में अकेले अंतर्व्यक्ति संबंध नहीं हो सकता। संबंध होता है कि दो लोग, दो या दो से अधिक, आपने देखा था दो या दो से अधिक लोग होना चाहिए, तो पारस्परिक निर्भरता होनी चाहिए। आत्म प्रकटीकरण, इसमें लोग अपनी भावनाओं को, आत्म प्रकटी मतलब अपनी भावनाओं को प्रकट करते हैं, जरूरी है तभी दूसरा समझेगा आप कहना क्या चाहते हैं, किस तरह से। इसके बाद ईमानदारी एवं जवाबदेही भी आपके अंदर होना चाहिए। देखिए यहाँ से एथिक्स शुरू हो जाता है, बेटी, अंतर्व्यक्ति संबंध तभी मजबूत होगा, अच्छा तभी होगा जब उसमें ईमानदारी या जवाबदेही होगी। पहला एथिक्स, यहाँ से शुरू होता है एथिक्स। एथिक्स के वैल्यू हैं, मूल्य कहा जाता है इसमें एथिक्स को, आप पढ़ेंगे चौथे पेपर में दोस्तों। तो देखिए यहाँ अंतर्व्यक्तिक संबंध तभी मजबूत होगा आपको जब ईमानदारी और जवाबदेही होगी, सहानुभूति समानुभूति होगी। <clears throat> सहानुभूति मतलब कि <clears throat> आप अगर कोई तकलीफ़ में है <clears throat> दूसरा व्यक्ति, तो आप उसके तकलीफ़ को समझ जाओगे कि हाँ वो तकलीफ़ में है, तो आप सहानुभूति दिखाओगे, चलो कोई बात नहीं, प्रभु ने आपको तकलीफ़ दिया है, या कोई खुशी है तो आप भी खुश हो जाते हो कि चलो भाई हैप्पी बर्थडे करने चले जाते हो। बट जो समानुभूति है, जो समानुभूति शब्द है मित्रों, <clears throat> जो ये शब्द है समानुभूति, तो समानुभूति ये दर्शाती है कि जिस, जो कष्ट कोई व्यक्ति है, जो खुशी वो व्यक्ति दूसरा व्यक्ति महसूस कर रहा है, वही आप भी महसूस करो, तो आपका जो है परानुभूति या समानुभूति हो जाती है। इसके साथ साथ आपको विश्वास होना चाहिए लोगों में, अंतर्व्यक्तिक संबंध तभी बन पाएगा, आप आपकी बात को लोग तभी सुनेंगे, आपकी बात को लोग तभी मानेंगे जब मित्रों आपके अंदर विश्वास होगा। इसके साथ तीसरा दोस्तों सम्मान होना चाहिए। तीसरा इसका प्रमुख लक्षण है सम्मान होना चाहिए। मतलब आप सम्मानीय शब्दों का अपना जो व्यक्तिगत संबंध आपका होगा वो सम्मानीय और सम्मान से भरा हुआ होना चाहिए। साथ ही मानसिक प्रत्याशा और उम्मीद भरी बातें होती हैं, लोग उम्मीद से बात करते हैं। नम्रता और लचीलापन होना चाहिए, बातों में नम्रता होना चाहिए या लचीलापन होना चाहिए दोस्तों। मतलब बातें ऐसे करो कि कटु बातें नहीं होनी चाहिए, कठोर नहीं होने चाहिए दोस्तों। ये सब, ये सब क्या है, ये सब हमारे अंतर्व्यक्तिक संबंध के प्रमुख लक्षण हैं मित्रों। इसके बाद अंतर्व्यक्तिक संबंध के प्रकार कौन-कौन से हो सकते हैं, ये भी पूछा जाता है कि मित्रों प्रकार कौन-कौन से होते हैं। तो ये देखो मित्रों, अंतर्व्यक्तिक संबंध के प्रकार हैं। पहला प्रकार, आपका अंतर्व्यक्तिक संबंध शुरू कहाँ से होता है। आप सोचो, कि आप जब पैदा होते हो तो सबसे पहले आप अपने परिवार में पैदा होते हो दोस्तों, किसी परिवार में जन्म लेते हो तो जन्म लेते हो तो सबसे पहले जो रक्त संबंध है तो वहाँ से आपका आपका अंतर्व्यक्तिक संबंध शुरू होता है, आपके माँ से शुरू होता है। माँ ही आपको सिखाती है, बेटा ये देखो, तो आपका संबंध वहाँ से शुरू होता है। इसके बाद आपका, आपकी शादी हो जाती है तो आपका अंतर्व्यक्तिक संबंध आपके पत्नी से हो जाता है, विवाह संबंधी, रक्त संबंधी, विवाह संबंधी। इसके बाद मित्रों, जब आप स्कूल या कॉलेज जाते हो तो वहाँ आपके मित्र मिलते हैं। स्कूल की शुरुआत करते हो तो वहाँ आपको कौन मिलता है? आपके मित्र मिला करते हैं दोस्तों। वहाँ आपके मित्र मिलते हैं तो वहाँ पे मित्रों से जो अंतर्व्यक्तिक संबंध है, वहाँ पे आप मित्रों से मिल, आपके मित्रता के संबंध में अंतर्व्यक्तिक संबंध, मित्र से घुल मिल जाते हो, उनसे भावनाओं को, उनके बातों को समझने की कोशिश करते हो। इसके बाद दोस्तों एक संबंध है रोमानी संबंध, जिसको रोमानी मतलब होता है <clears throat> रोमांटिक शब्द से रोमानी बना है। रोमांटिक मतलब होता है पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका के बीच जो संबंध होता है वो संबंध होता है, वो भी अंतर्व्यक्तिक होता है कि दोनों एक दूसरे की भावनाओं को आँखों ही आँखों में इशारा हो गया जैसी बातों को समझ लेते हैं दोस्तों। इसके साथ कुछ मजाक की बातें हो जाती हैं बीच में। इसके बाद दोस्तों जो चौथा प्रकार है वह है व्यावसायिक और पेशेवर संबंध की मतलब आप मालिक और नौकर, मालिक और नौकर का ऐसा संबंध हो जाता है कि मालिक अगर इतना अच्छा उनका अंतर्व्यक्तिक संबंध हो जाता है कि अगर मालिक कुछ सोचने की कोशिश करता है कि एक कोई गेस्ट आ गया और चेयर उसको देना है, मालिक सोचता है, चेयर की तरफ देखता है तो नौकर समझ जाता है कि मालिक का इशारा है कि चेयर मैं ला के रख दूँ। उसी तरह दोस्तों डॉक्टर और मरीज का संबंध होता है कि जब मरीज जाता है तो डॉक डॉक्टर्स को अपने हाव भाव से या अपनी बातों से बताता है, समझाता है कि हमको ये प्रॉब्लम है, और डॉक्टर भी उसी तरह जो है उसका इलाज करता है, उसकी बातों को समझता है, तो उनके बीच में भी एक अंतर, तो ये पेशेवर और व्यावसायिक संबंध के बीच आ जाते हैं। तो ये जो है अंतर्व्यक्तिक कौशल के अंतर्व्यक्तिक संबंध के जो प्रकार हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चारों ऑप्शन में आपको दे देगा और रोमानी डाल देगा, परिवार मित्रता, इस तरह से क्वेश्चन आपके दोस्तों आते हैं मित्रों। <clears throat> आगे हम देखें तो <clears throat> अंतर्वैयक्तिक संबंध बनाने हेतु मित्रों, अंतर्वैयक्तिक संबंध बनाने हेतु जो आवश्यक कौशल है, दक्षता क्या होनी चाहिए। कौशल मतलब आप क्या क्वालिटी, क्या दक्षता होनी चाहिए जिससे आपका अंतर्वैयक्तिक संबंध काफ़ी मजबूत रहे दोस्तों। तो देखिए कि अंतर्वैयक्तिक संबंध हेतु कौशल कौशल मतलब आप क्या होना चाहिए, दक्षता कैसी होनी चाहिए कि जिससे अब दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं तो दोनों तरफ से कौशल होना चाहिए, एक तरफ से नहीं होगा कि आप बहुत उदारवादी हैं और आप अपनी बात को कहना चाहते हैं बट दूसरा क्या है उस प्रकृति का नहीं है तो आपकी बातों को नहीं सुनना चाहेगा। इसके लिए मित्रों, इसके लिए क्या है मित्रों कि दोनों के बीच में ये जो कौशल है दोनों में दिखाई जाना, कैसा आशावादी ढंग से शांत रहें। सबसे बड़ा कौशल ये होगा कि आशावादी ढंग से शांत रहें। आशावादी मतलब कि आपको ये आशा है कि अगला व्यक्ति जो कह रहा है वो सही कह रहा है, इसलिए उसकी बातों को ध्यान से सुनना चाहिए, शांति से सुनना चाहिए, ये आपको आशा होनी चाहिए। और जो कह रहा है उसको आशा होनी चाहिए, जो श्रोता है वो हमारी बातों को सुन रहा है, अच्छे से सुन रहा है, ये भी उसको आशा होनी चाहिए। दूसरा, गंभीरतापूर्वक सुने। दूसरा जो श्रोता है उसको वक्ता की बातों को संबंध अगर अच्छा रखना है तो वक्ता जो कह रहा है उसको गंभीरतापूर्वक उसकी बात तो सुनना चाहिए। लोग कहते हैं अरे बतिया तो सुनो, हमारी बात तो सुन लो एक बार, ऐसा लोग कहते हैं। इसके बाद समानुभूतिपूर्वक व्यवहार होना चाहिए कि अगर कोई अपनी समस्या को, अपनी प्रॉब्लम को बता रहा है तो आप उसको ध्यान से सुनिए। अंतर्व्यक्तिक संबंध यही कहता है आप उसको ध्यान से सुनिए, क्या पता कल वो समस्या आपके सामने आ जाए और आप आज इस तरह व्यवहार करेंगे तो अगला भी आपकी बातों को कैसे सुनेगा, तो ये संबंध मजबूत नहीं रह जाएगा। इसके बाद सावधानी पूर्वक अगर प्रक्रिया प्रतिक्रिया आपको देना है, रिएक्शन देना है, तो एक व्यक्ति अगर आपसे कुछ कह रहा है, कुछ बातें शेयर कर रहा है, तो आपका प्रतिक्रिया सावधानी पूर्वक होना चाहिए। ये नहीं कि अगर वो आपसे प्रेम पूर्वक कुछ आग्रह कर रहा है तो आप उसको जो है एब्यूज यूज करो, गाली यूज करो, उसको भगा दो, तो ये संबंध मजबूत नहीं रह पाएगा दोस्तों। इसके बाद सहयोगात्मक रूप से समकालीन बने। इसके बाद <clears throat> सहयोगी रूप से दोनों में सहयोग की भावना होनी चाहिए कि ये भावना होनी चाहिए अंतर्व्यक्ति कौशल में कि आज मैं अगर अगला व्यक्ति प्रॉब्लम में है या कुछ बात है, अगर हम उसका सहयोग कर सकते हैं सुख दुख में, तो कल वो भी हमारा करेगा, तो दोनों में संबंध अंतर्व्यक्ति संबंध बना रहेगा। इसके बाद प्रामाणिक रूप से कार्य करें, जो वर्क करें वो प्रामाणिक होना चाहिए कि हम संबंध हमारे जो हैं वो प्रामाणिक हैं, वो अच्छे हैं, और उदारता से स्वीकार करें और बातों को जो संबंधों को है उसको उदारता से आप स्वीकार करें। तो ये हमारे कौशल होने चाहिए। क्या होने चाहिए? आशावादी ढंग, शांत रहें, शांति, गंभीरता, समानुभूति, सावधानी पूर्वक प्रतिक्रिया, सहयोग और प्रामाणिक रूप से कार्य और आपका उदारता। तो ये मित्रों जो है हमारे जो है ये सब क्या है, आवश्यक कौशल के तत्व हैं मित्रों। इसके बाद हम आपको देखिए आगे अंतर्वैयक्तिक संबंध में बाधक तत्व, आवश्यक तत्व तो आपने देखा, अब बाधक क्या होता है कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें बाधा पैदा करती हैं कि संबंधों को कौन खराब करता है। बाधक मतलब कि जो अंतर्वैयक्तिक संबंध है दो या दो से अधिक व्यक्तियों में, उन संबंधों को कौन खराब करता है। तो पहला है वर्जन, प्रतिहार या टाल मटोल। वर्जन, वर्जन मतलब कि आपने कोई आया उसको डांट के भगा दिया। प्रतिहार किया, प्रतिहार मतलब स्वव्यवहार नहीं किया, प्रतिहार किया, प्रतिहार किया और टाल मटोल, जैसे उस किसी ने आपसे कुछ मदद मांगा कि भैया पचास रुपये की ज़रूरत है आज दे दो, तो आपने टाल मटोल शुरू करना किया कि यार एक घंटे बाद फ़ोन करना, अरे शाम को फ़ोन करना, कल फ़ोन करना, तो वो संबंध मजबूत नहीं रह जाता। वो सोच, वो समझ जाएगा कि नहीं ये व्यक्ति अच्छा नहीं है, तो उन व्यक्तियों के बीच अंतर्व्यक्तिक संबंध कहीं न कहीं जो है या कोई कार्य हो गया तो वो संबंध मजबूत नहीं हो पाता। इसके बाद अक्रियाशील, मान लो कोई आपसे कुछ कह रहा है, कोई एक व्यक्ति वक्ता कुछ कह रहा है और श्रोता कोई क्रिया ही नहीं दे रहा है। जैसे क्लास में टीचर पढ़ा रहा है, क्लास में टीचर पढ़ाया जा रहा है और स्टूडेंट कोई क्रिया ही नहीं दे रहा है, न सर हिला रहा है न पैर हिला रहा है, बस कूप मंडूप होके बैठ गया और टीचर भी पढ़ाए चला रहा है, तो टीचर को लगेगा कि नहीं कोई क्रियाशीलता नहीं आ रही, पता नहीं बच्चों को समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है, इसलिए बार बार टीचर पढ़ाते समय स्टूडेंट से उसका रिएक्शन जानना चाहता है दोस्तों। और अगर स्टूडेंट को समझ में आता है तो रिएक्शन देता है, क्रियाशीलता उसके अंदर होती है, आपने देखा और रिएक्शन वो ज़रूर देगा मित्रों। इस तरह अगले की बात करें दोस्तों तो अगला है निष्ठा, अनुराग, प्रेम का अभाव। ये अगर ये है, इन तीनों का अभाव है, निष्ठा नहीं है आपके अंदर, किसी के प्रति निष्ठा नहीं है तो आप उसकी बात नहीं सुनेंगे, कभी नहीं सुनेंगे, कहेंगे बेकार है। अनुराग नहीं है उसके प्रति तो भी नहीं सुनेंगे, और प्रेम का अभाव है तो भी आप उसकी बात को नहीं सुनेंगे। अगर ये तीनों हैं तो ये तीनों अंतर्व्यक्तिक कौशल में बाधा डालेंगे। इसके बाद जोश और उत्साह अगर आपका कम हो गया, ठंडा हो गया, तो अंतर्व्यक्तिक कौशल आप नहीं, आपके अंदर जोश ही नहीं है, उत्साह ही नहीं है, और कोई टीचर पढ़ाया जा रहा है कि ये देखो बेटा ये टॉपिक है, ये प्री में आएगा, इसको पढ़ लो, पीसीएस में आएगा, लेकिन आपका जोश ही ठंडा है, यार जाने दो, समीक्षा अधिकारी दूंगा, पीसीएस दूंगा ही नहीं, तो वो कितना भी पढ़ा ले लेकिन आपके उसके बीच अंतर्व्यक्तिक कौशल नहीं बन पाएगा। <clears throat> पांचवा है दोस्तों क्षमा भावना का अभाव। अगर <clears throat> सबसे बड़ा चीज़ होता है क्षमा। लोग कहते हैं कि अगर आपने क्षमा कर दिया तो सब कुछ दे दिया। किसी को क्षमा करने से बड़ा दान कुछ नहीं होता दोस्तों। अगर आपने किसी को क्षमा कर दिया तो उसको दोस्तों आपने सब कुछ दे दिया। <clears throat> क्षमा करना ही बहुत बड़ा, अगर इसका अभाव है, आप ठीक है, कोई दो व्यक्ति हैं, कभी ठीक है किसी कोई प्रॉब्लम है, किसी मानसिक दिक्कत में कुछ भी प्रॉब्लम है, अगर उसने कभी कुछ आपको कटु शब्द कह दिया तो आपको वहाँ क्षमा कर देना चाहिए कि हो सकता है वो प्रॉब्लम में हो, बाद में आएगा, तो क्षमा की भावना भी होनी चाहिए दोस्तों। उपर्युक्त के अलावा कुछ अन्य विशिष्ट बाधक तत्व हैं दोस्तों, जो आपने बाधक तत्व देखा, इसके अलावा भी कुछ बाधाएँ हैं। क्या क्या है देखिए, स्थितिजन्य बाधाएँ, कि अब ये बाधाएँ क्या है? ये बाधाएँ हैं कि परिस्थिति के अनुसार बाधा आ जाती है। लोग कहते हैं क्या करें, परिस्थिति ऐसी थी कि आपकी मदद नहीं कर पाया, मैं परिस्थिति से परेशान था, तो परिस्थिति की बाधाएँ थी। जैसे, जैसे कि <clears throat> जटिल वार्तालाप, जैसे जटिल वार्तालाप, अगर वार्तालाप जटिलतापूर्ण है, हम, मैं किसी लैंग्वेज में आपसे, मैं इंग्लिश में बड़बड़ बड़बड़ किए जा रहा हूँ, आप हिंदी भाषी व्यक्ति, आपको नहीं समझ में आ रहा है तो बाधा है। ये प्राकृतिक स्थिति जन्य बाधा। भाई स्थिति ये है कि हम हिंदी जानते हैं, आप इंग्लिश बोले जा रहे हो, तो फिर कैसे अंतर्व्यक्तिक कौशल हो पाएगा। एक तो ये बाधा है। दूसरी बाधा की बात करें तो <clears throat> दूरी की अधिकता। अगर पता चला कि दूरी अधिक है, आप क्लास में सबसे लास्ट बेंच पे बैठे हो और टीचर आपको पढ़ा रहा है और बहुत अच्छा टॉपिक पढ़ा रहा है, आप लास्ट बेंच पे बैठे हो और कोई साधन नहीं है माइक वगैरह का, तो जिस सटीकता से आगे वाले बेंच का बच्चा समझ पाएगा उस चीज़ को, आप नहीं समझ पाओगे उस सटीकता से, तो उसमें दूरी कहीं न कहीं बाधक बन जाती है व्यक्ति अंतर्व्यक्तिक कौशल में। इसके बाद स्थिति क्या है, प्रतिकूल पर्यावरणीय स्थितियाँ। पर्यावरणीय स्थितियाँ, प्रतिकूल का मतलब क्या हुआ कि जो पर्यावरणीय चीज़ें हैं, जो जिस पे पर्यावरण पे ही सब डिपेंड है, पर्यावरण पे डिपेंड है। जैसे मान के चलिए कि एक गांव का व्यक्ति है तो वह लोकल भाषा सिर्फ जानता है, उसको इस हिसाब से खड़ी हिंदी में बात करने में दिक्कत होती है, वो लोकल भाषा को समझ सकता है। तो यदि आप वहाँ पहुँचे और आप 50% इंग्लिश यूज करके आप पढ़े लिखे पीसीएस व्यक्ति पहुँच के, गांव का एक शरीफ व्यक्ति है, तो वो आप अगर बहुत जटिलता से उसको समझाएंगे और उसके लैंग्वेज में आप बात नहीं कर पाएंगे, उसको भावनाओं तो नहीं समझेगा, तो आपका अंतर्व्यक्तिक कौशल उससे नहीं बन पाएगा। चौथा है व्यक्ति का मूर्खतापूर्ण व्यवहार। सबसे बड़ा चीज़ है दोस्तों कि ये बाधा स्थिति जन मूर्खतापूर्ण व्यवहार कर बैठते हैं लोग। कहते हैं कि एक माला बनाने में तो बहुत टाइम लगता है दोस्तों, अंतर्व्यक्तिक संबंध बनाने में समय लगता है दोस्तों, बंद तो जाता है लेकिन उसको तोड़ना, ये मूर्खतापूर्ण व्यवहार कभी न कभी स्थिति जन बाधा बनती है और उसको तोड़ देती है कि आपका व्यवहार कैसा है। पता चला कोई व्यक्ति आपके यहाँ आता है और आपसे बातें करता है, लेकिन आपका व्यवहार इतना घटिया मूर्खतापूर्ण होता है कि आपका अंतर्व्यक्तिक कौशल नहीं बन रहता है। दूसरा दोस्तों है व्यक्तिगत बाधाएं। दूसरी बाधा हमारा क्या कौन सी है? व्यक्तिगत बाधाएं। व्यक्तिगत बाधाओं में दोस्तों अस्वीकृति भय। क्या है? मन में एक डर। अस्वीकृति भय मतलब कि मन में डर बैठ जाए, कहीं इनकी बात मैं मान लिया तो समस्या ना पैदा हो जाए, कहीं इनकी बात मान लिया तो दिक्कत में ना आ जाऊं, ये हो गया। दूसरा लचीलेपन का अभाव। यदि भाषा में कठोरता है, मृदुपन नहीं है भाषा में, कोई डांट के बोलता है दोस्तों, कहते हैं कि मरीज, मरीज पचास परसेंट उसकी बीमारी सही हो जाती है अगर डॉक्टर के अंदर सरलता है, कोमलता, लचीलेपन का भाव है अगर, तो मरीज पचास परसेंट सही हो जाता है। वही कुछ डॉक्टर्स देखेंगे मित्रों आप तो इतने कटु भाषा का यूज करते हैं कि मरीज डर बस कुछ कह नहीं पाता, अपनी बातों को शेयर नहीं कर पाता, तो लचीलेपन का अभाव ही कहीं न कहीं बाधा बनती है दोस्तों। इसके बाद अप्रभावी संचार। दोस्तों संचार जो है वो प्रभावी होना चाहिए, अप्रभावी नहीं होना चाहिए। जैसे मैं आपको बोले जा रहा हूँ, मैं आपको पढ़ाया जा रहा हूँ, तो आप पे प्रभाव इसका पड़ना चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए। पता चला मैं आपको पढ़ाया जा रहा हूँ, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो संचार हमारा क्या हुआ, अप्रभावी हो गया। इसके बाद शर्मीलापन। शर्मीलापन, गए हैं कहीं गए हैं, भूख लगी है, लेकिन इतने शर्मीले हैं राम नरेश कि कह नहीं रहे हैं कि एक रोटी और दे दो, एक रोटी खा के बैठे हैं, तो शर्मीलापन भी अंतर्व्यक्तिक कौशल को कहीं न कहीं बाधाएं पहुंचाता है। कुल मजाक हो जाती है दोस्तों, जिससे आप भी बोर न हो। इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों सामाजिक बाधाएं। नेक्स्ट है सामाजिक बाधाएं। सामाजिक बाधाओं में दोस्तों भाषाई विविधता, ये हमने आपको बता ही दिया, ऊपर ही था, भाषाई समझा दिया कि भाषाई विविधता, कोई हिंदी भाषी है, कोई इंग्लिश भाषी है, अगर इस तरह से है तो वो दूसरे की भाषा नहीं समझ पाएगा। अगर हम आप हमारे भारत में देखिए जनजातियां हैं, तो अगर हम अंडमान निकोबार में चले जाएँ, इसलिए लोग जाना अलाउ नहीं कहीं कहीं पे, तो अगर हम वहाँ पे चले जाएँ तो हम कुछ भी अच्छा समझाएँ तो हमारी बात को नहीं समझ पाएंगे, हमारी भाषा को नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि उनकी भाषा अलग है, हमारी भाषा अलग है। इसके बाद उनकी संस्कृति भी, उसी एग्जाम्पल हम ले लें तो संस्कृत विविधता भी आती है, तो हमारे उनके बीच अंतर्व्यक्तिक संबंध नहीं हो पाएगा, ये बाधा पैदा हो जाएगी कि उनकी सांस्कृतिक विविधता अलग है, जिसको देख के हम हंसेंगे, लोग हंसते हैं। उनकी संस्कृति है कि वो अपने संस्कृति के हिसाब से रहते हैं, तो हम उनको देख के हंसेंगे, तो ये कैसे हो पाएगा, हमारा संबंध नहीं बन पाएगा। इसके बाद सामाजिक विविधता तो है ही है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अंतर्व्यक्तिक के बारे में हमने आपसे बताया, हमारी आपकी चर्चा हुई दोस्तों कि क्या है। <clears throat> अब है प्रभाव और मुख्य तत्व, तो इस टॉपिकों को हम आपसे अगले वीडियो में मित्रों डिस्कस करेंगे कि अंतर्व्यक्तिक क्षमता क्या होती है। अब इसके बारे में दोस्तों हम आपसे अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। नमस्कार मित्रों, नमस्कार।